नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चानल दटीम पर अभी तक आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें हमारा आज का विशय है सपने में साप देखना अक्सर लोगोंने सपने में साप देखे हैं जिसके शुप और अशुप दोनों मतलब हो सकते हैं लेकिन ये इस बात पर निर्भर करता है कि आपने साप को किसावस्था में देखा है दोस्तों जब आपका राहू कमजोर होता है तब साप दिखाई देते हैं तो वही कई बार सपने में कुछ साप को देखना धान के आखमन भी हो सकते हैं यदि आपने सफेद रंका साप देखा है तो इसकी अनुसार आपके आने वाले समय में आर्थिक लाग मिल सकता है यदि आपने सपने में बुरे रंगा साब देखा है तो इसका मतलब है कि आपको जल्द ही नौकरी मिलने वाली है या किसी व्यापारी में नौकरी मिल जाएगी दोस्तो यदि आपने सपने में रंगीन साब देखा है तो इसका अर्थ यह है कि आपको कोई बरा आदमी बनने से रोक सकता है यदि आपने सपने में पीला साब देखा है तो इसके अनुसार आपको किसी ना किसी कारण अपना घर छोड़ना पर सकता है यदि आपने सपने में काला नाग देखा है तो इसके अनुसार आपकी आर्थिक स्थिति बहतर होने वाली है दोस्तो यदि आपने सपने में उर्ता हुआ साप देखा है तो यह एक अशुप सपन है ऐसा माना जाता है कि उर्तव साप धन्हानी और आर्थिक तंगी की तरफ इशारा करता है दोस्तों सपनी में साप देखने में बस इतना ही हमारे चानल को सब्सक्राइब करें ताकि सबी सपनों के सही अर्थ आपको हमारे चानल पर मिल जाए धन्यवाद